Good morning, MPS motivators में आपका स्वागत है। आज हम फिर हाजिर हैं प्रधान शिक्षक परीक्षा से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। आज हम Reasoning के कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो सभी competitiveexams, सक्षमता परीक्षा Phase 2 या जितने भी competitiveexams जैसे एसएससी, सीजीएल वगैरह होता है उसके लिए इम्पॉर्टेंट है ये सभी क्वेश्चंस। तो आप हमारे वीडियो को देखना ना भूलें और हमारे चैनल MPS Motivators को सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों से सब्सक्राइब कराएं और हमारे वीडियो को उन तक शेयर करें जिनको भी ये एग्ज़ाम्स देने हैं, ताकि उनको लाभ मिल सके और कम समय में वो क्वेश्चन को सॉल्व कर सके। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन है y square is to four proportion to v square is to what, मतलब वाट का मान निकालना है हमको। यहाँ देखेंगे किया क्या है। तो इस टाइप के क्वेश्चन, ये संकेत वाला क्वेश्चन, जितना भी अल्फ़ाबेटिकल क्वेश्चन है उसको बनाने के लिए आपको संकेत याद रखना होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जैसे एक शॉर्टकट तरीका हम इजोटी और सिफिलोरक्स चर्चा किए हैं और कितनी बार चर्चा किए हैं, आपको याद हो जाना चाहिए शॉर्ट ट्रिक्स जो है वो, जिससे कि आप इस टाइप के क्वेश्चन को आसानी से बना सकें। तो इसमें देखेंगे हम क्या क्या है। यहाँ हमको देखने को मिल रहा है कि वाई स्क्वायर फोर, मतलब y के जगह पे हम क्या रखेंगे जिसका स्क्वायर करके 4 आया है। तो अगर हम y के जगह पर 2 रखते हैं तो 2 का स्क्वायर 4, लेकिन यहाँ 2 किस प्रकार से रखा है तो यहाँ हम देखेंगे पीछे से अगर हम चलते हैं तो y जो है वो सेकेंड नंबर पे आता है, तो y second number पे आता है तो y का स्क्वायर मतलब 2 का स्क्वायर 4, यहाँ 4 लिख दिया है। उसी प्रकार हम पीछे से v तक आएंगे तो v तक आने के लिए हमको 5 पे आना होगा, जैसे कि V W X Y Z, मतलब पांचवें नंबर पे भी आएगा पीछे से, तो 5 का स्क्वायर यहाँ करेंगे तो यहाँ हो जाएगा 25, जो ऑप्शन डी में है यही इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है J O K E is to G L S B proportion to R I S K is to what, what का मान निकालना है। तो देखेंगे हम यहाँ किया क्या है। सबसे पहले तो इनको यहाँ हम लिख लेते हैं। देखेंगे यहाँ हम जोक, जोक को जी एल एच बी लिखा है, किस प्रकार लिखा है, जे से जी तक आने के लिए क्या किया है, मतलब इसमें जे का संकेत 10 है और जी का संकेत है 7, ठीक है। तो जे से जी तक आने के लिए क्या किया है, माइनस थ्री किया है, ठीक है। ठीक उसी प्रकार हम फिर ओ से एल में देखेंगे क्या किया है। ओ का संकेत होता है 15 और एल का संकेत होता है 12। ओ से एल तक आने के लिए भी माइनस थ्री किया है, ठीक है। देखेंगे हम नेक्स्ट के और एच। के का संकेत होता है इलेवन और एच का संकेत होता है एट, ठीक है। तो इसमें भी माइनस थ्री, मतलब हमको इसमें दिख रहा है माइनस थ्री माइनस थ्री। ई का संकेत होता है फाइव और बी का संकेत होता है टू, मतलब इसमें भी माइनस थ्री किया है। मतलब यहाँ हमको देखने को मिल रहा है कि सभी लेटर में माइनस थ्री करके और उस संकेत पे जो आता है वो लिख दिया है। ठीक उसी प्रकार इसमें हम देखेंगे आर में भी माइनस थ्री, आई में माइनस थ्री, एस में माइनस थ्री और के में माइनस थ्री करेंगे, ठीक है। करके देखेंगे क्या आएगा। आर में माइनस थ्री करेंगे तो हमारा हो जाएगा O, O P Q R, R यहाँ पे ओ हो जाएगा। आई में अगर माइनस थ्री हम करते हैं तो हो जाएगा एफ, एफ और एस में माइनस थ्री हम करते हैं तो हो जाएगा पी, ठीक है। उसके बाद के में माइनस थ्री करते हैं तो हो जाएगा यहाँ एच, मतलब ओ एफ पी एच इसका सही आंसर हो जाएगा, जो है ऑप्शन नंबर ए, यही इसका सही आंसर होगा। मतलब सभी लेटर में माइनस थ्री माइनस थ्री किया है इस वाले में, तो ठीक इसी प्रकार रिक्स का भी वही संबंध होगा, मतलब माइनस थ्री माइनस थ्री करके हम लिख देंगे। इस टाइप के क्वेश्चन को बनाने का यही तरीका है। देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखें question number three, D F H J is to W U S Q proportion to H J L N is to what. What का मान निकालना है, तो यहाँ देखेंगे क्या किया है। सबसे पहले इसको हम यहाँ लिखते हैं, देखेंगे इसमें क्या किया है। इसमें हमको अपोजिट देखने को मिल रहा है। देखते हैं यहाँ हम डी आता है चार नंबर पे और ये डब्लू आता है तेईस नंबर पे। और अपोजिट का हम बताए थे कि अपोजिट अगर दो लेटर दिया गया है वो दोनों अपोजिट तभी होगा जब उनके संकेत का मान सत्ताईस होगा, ठीक है। तो यहाँ जोड़ने पे क्या आ रहा है, चार और तेईस को जोड़ेंगे तो यहाँ सत्ताईस आ रहा है, इसका मतलब कि ये एक दूसरे का अपोजिट है। उसी तरह एफ का हो जाएगा छः और इसका हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। इक्कीस छः जोड़ेंगे सत्ताईस हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार इसमें हम देखेंगे एच का हो जाएगा आठ, एच का आठ हो जाएगा और यहाँ एस का हो जाएगा उन्नीस, तो ये भी जोड़ेंगे तो सत्ताईस आ जाएगा। नेक्स्ट है जे, जे टेन पे आता है और ये सत्रह पे आता है, इसको भी जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा। मतलब हमको यहाँ देखने को मिल रहा है कि ये एक दूसरे का अपोजिट है। एक अपोजिट का हम ट्रिक भी बताए थे, उफ बाई लव आज पी के मैंने search C X D W J Q, इस टाइप से हम पिछले वीडियो में बताए थे रीजनिंग का शुरू जब वीडियो हम डाले थे, और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको आप जाकर देख सकते हैं। इसका अपोजिट याद करने का एक हम सेंटेंस कहिए या एक ट्रिक कहिए, जो कहिए हम वो बताए थे, उफ बाई लव आज पी के मैंने search C X D W J Q. तो उसी प्रकार हम देखेंगे, हम डी डब्ल्यू का हम बताए हैं, उफ का बताए हैं, यू एफ अपोजिट होता है, सच सट बोले हैं, S H I R T G होता है, ठीक है। तो एस का एच होता है और जे क्यू हम बोले हैं अलग से। उसी प्रकार यहाँ हम देखेंगे एच का क्या हो जाएगा अपोजिट, एस हो जाएगा, और जे का क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, और एल का एल ओ होता है, लव लव बोले हैं तो एल का अपोजिट ओ और भी का अपोजिट ई होता है, तो एल का अपोजिट ओ हो जाएगा और एन का हो जाता है मैंने, मतलब एम एन अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। तो एस क्यू ओ एम इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है एस क्यू ओ एम, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अपोजिट है, इन दोनों का भी संकेत लिख के अगर हम आपस में जोड़ते हैं तो उसका मान सत्ताईस आएगा। इसी प्रकार से हम बता सकते हैं कि ये एक दूसरे का अपोजिट है। देखेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है F A K I E M L I O और वाट, वाट का मान निकालना है। देखेंगे इसमें क्या किया। सबसे पहले हम इस सीरीज को यहाँ लिखते हैं, देखेंगे यहाँ क्या किया है। एफ से आई तक आने में प्लस थ्री किया है, ए से ई तक आने में प्लस फोर किया है, के से एम तक आने में प्लस टू किया है। मतलब पहले तीन बढ़ाया, फिर चार बढ़ाया, फिर दो बढ़ाया। देखेंगे ये सीरीज आगे फॉलो कर रहा है या नहीं। फिर आई से एल तक आने में हम देखेंगे कितना बढ़ रहा है, तो तीन बढ़ रहा है। ई से आई तक आने में प्लस फोर हो रहा है और एम से ओ तक आने में प्लस टू हो रहा है। ठीक उसी प्रकार हम इसमें भी करेंगे, एल से तीन बढ़ाएंगे, आई से चार बढ़ाएंगे और ओ से दो बढ़ाएंगे। तो एल से अगर हम तीन बढ़ाते हैं तो एल एम एन ओ हो जाएगा और आई से चार बढ़ाएंगे तो जे के एल एम हो जाएगा और ओ से हम दो बढ़ाते हैं ओ पी क्यू हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ओ एम क्यू, जो ऑप्शन नंबर डी है यही इसका सही आंसर हो जाएगा ओ एम क्यू। देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। एक फिगर दिया गया है, इसमें वाट का मान हमको बताना है। देखेंगे इसमें क्या किया है। यहाँ देखने को मिल रहा है हमको, देखेंगे हम यहाँ फाइव किस प्रकार से लिखा है। अगर हम यहाँ दो का स्क्वायर प्लस एक लिखते हैं तो फाइव हो सकता है, ठीक है। मतलब उसके बाद हम दस लिखा है यहाँ, देखेंगे यहाँ हम तीन का स्क्वायर प्लस एक करेंगे तो दस हो सकता है। यहाँ वाट का मान है, हम वाट के जगह पे हम छोड़ देते हैं। उसके नीचे हम देखेंगे पचास लिखा है तो सात का स्क्वायर प्लस एक करेंगे तो पचास हो सकता है। उसके बाद एक सौ बाईस लिखा है, ग्यारह का स्क्वायर प्लस एक, एक सौ बाईस हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ आपको देखने को मिल रहा है, अगर हम यहाँ इस खाली जगह पे पाँच का स्क्वायर प्लस एक लिख देंगे तो यहाँ हो जाएगा छब्बीस।
तो यहाँ हमको देखने को मिल रहा है कि प्राइम नंबर का स्क्वायर करके प्लस एक जोड़ रहा है। पहला प्राइम नंबर दो होता है, दो एक ऐसा प्राइम नंबर है जो इवन भी है और प्राइम नंबर भी, मतलब दुनिया में एक ऐसा, एक ही ऐसा है नंबर जो इवन प्राइम नंबर है, ठीक है, इवन भी है और प्राइम नंबर भी है, जो है दो। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे दो तीन पाँच सात ग्यारह, लगातार जो प्राइम नंबर उसका स्क्वायर करके प्लस एक कर दिया है, तो इस खाली जगह पे छब्बीस हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर सी है यही इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ जो सभी competitiveexams के लिए इम्पोर्टेंट होंगे। तब तक आप हमारे वीडियो को देखें, लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ हमारे वीडियोस को शेयर करें ताकि उनको लाभ मिल सके, और हमारे चैनल MPS Motivators को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाएं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।